और इन्हीं लोगों ने यस बैंक को लूटा है।
बैंक लूटे हैं देश के, जैसे यस बैंक अब नो बैंक बन गया, लोगों का पैसा फंस गया और इतना एनपीए है कि अब एसबीआई उसको बचाने की कोशिश कर रही है एक चंद से छोटे सी अमाउंट के साथ, वो नहीं हो पाएगा।
हजारों करोड़ का कर्जा लेके और एनपीए कर दिया, पैसा दे नहीं रहे हैं और यही लोग भाजपा को चंदा देते हैं। ये आप देखिए ना, ये चंदा किसने लिया है? ये भाजपाइयों ने चंदा खाया है।
तो अब तो रिजर्व बैंक भी खतरे में आ गया है।
इन लुटेरों से भाजपाइयों ने चंदा खाया है।
तो देश के लोगों का पैसा कभी विजय माल्या लूट के भाग जाता है, कभी नीरव मोदी और चौकसी लूट के भाग जाते हैं।
ये कोट पैंट पहन के, टाई पहन के बड़े दफ्तरों में बैठ के जनता को लूटने वाले डकैत हैं ये लोग।
अगर लोग किसी चिटफंड कंपनी में लगाते हैं तो पर्ल जैसी कंपनियां भाग जाती हैं, अगर घर पे रखते हैं तो नोटबंदी करके मोदी जी लेके भाग जाते हैं।
इनका चेहरा हम लोगों ने आज सामने किया है। क्या अभी तक डूबा कैसे, अब कहां से बचेगा?
तो कहाँ जाएं लोग? तो लोगों का पैसा जिन लोगों ने जो एनपीए है यस बैंक का, उन्होंने भाजपा को चंदा दिए 600 करोड़ का, तो इसका मतलब भाजपा के मित्र हैं वो।
पीएमसी में डूब गया, पीएनबी में डूब गया, यस बैंक में डूब गया, 10.5 लाख करोड़ रुपए का कर्जा दे रखा है, अब क्या होगा?
ये कह रहे हैं कि 2017 से यस बैंक पर नजर रखी जा रही थी। क्या नजर रखी जा रही थी?
सारे बैंक धीरे धीरे बंद होंगे क्योंकि 10.5 लाख करोड़ रुपए अपने मित्रों को बांट रखा है भाजपाइयों ने।
2020 तक जब उसने अपनी बेटियों की कंपनियों में 4300 करोड़ रुपया लगा दिया, अब जाके उसको पकड़ा है।
उनसे दलाली खाते हैं ये लोग,
तो पहले क्यों नहीं ये एफर्ट किया गया लोगों का?
चंदा लेते हैं उनसे।
ये कह रहे हैं हम किसानों की आय दुगनी करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। ये तो कर्मचारियों का पैसा, पेंशन का पैसा, किसी का रिटायरमेंट के बाद फंड का पैसा है, सब डूब गया। तो ये मतलब जो देश के साथ ये जो इकोनॉमी के साथ ये धोखा हो रहा है, उसके खिलाफ हम आज प्रदर्शन कर रहे हैं।
यस बैंक में जो डकैती हुई है, जो लोगों ने लूटा है यस को बड़े पूंजीपतियों ने, उन्होंने भाजपाइयों को चंदा दिया है, भाजपाइयों ने दलाली खाई है, दलाली खा के भाजपाइयों ने देश लुटवाया है। किसान का, मजदूर का, व्यापारी का पैसा, कर्मचारियों का पैसा ये लुटवाया है। और इसलिए आज हम लोग यहाँ पे खड़े हैं इस मांग के साथ कि भाजपा के लोग इसके लिए, ये देश लुटवाने के लिए, बैंक लुटवाने के लिए जिम्मेदार हैं।
आप आज तक प्रोटेस्ट कर रहे थे कि दिल्ली वायलेंस पर डिबेट नहीं हो रही है, आज लोकसभा में, कल राज्यसभा में।
लोकसभा की डिबेट में बोलेंगे, लेकिन अगर देश में कोई लूट हो रही है, बैंक लूटे जा रहे हैं, कर्मचारियों का पैसा, व्यापारियों का पैसा, मीडिया वाले भी बेचारे जो अपना खाता खोल रखे थे उनका भी पैसा लूट लिया, तो ये हिंदू मुसलमान में उलझा के पूरे देश को बैंक की डकैती करवा रहे हैं और चंदा खा रहे हैं इन्हीं लोगों से।